हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-08 का सेकंड यूनिट पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि पर्टिकुलर यूनिट के अंदर में कितने लेसन्स हैं, उन लेसन्स के बेसिस पे क्या टॉपिक्स बन सकते हैं एग्जाम में जो ब-, पूछे जा सकते हैं, उन टॉपिक के बेसिस पे क्वेश्चंस कैसे पूछे जा सकते हैं और क्वेश्चन का पैटर्न, जो भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है, जो भी क्वेश्चन बनता है उसके पैटर्न क्या हो सकते हैं, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। शॉर्ट वीडियो है, शॉर्ट वीडियो की मदद से आप जल्दी समझ पाओगे और एग्जाम का टाइम नज़दीक है तो इस तरह की वीडियो से आपके लिए हेल्पफुल रहेगा कि आपको क्या चीज़ पढ़ना है, क्या चीज़ नहीं पढ़ना, आप सेलेक्टिव स्टडी कर पाओगे, तो उसके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और आगे पीछे की वीडियोस भी जरूर देखिएगा, जिससे आपका चीज़ें क्लियर हो। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज का जो हमारा सेकंड यूनिट है उसके अंदर हम बात करें पर्यावरण एवं प्रारंभिक समाज का। देखो, पहले हमने बात कर लिया कि मानव का अंतर संबंध किस प्रकार से है, ऊपर वाले यूनिट के अंदर हमने बात कर लिया, भूदृश्य किस प्रकार का ये भी हमने डिस्कस कर लिया, अध्ययन के स्रोत क्या है वो भी समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं पर्यावरण के बारे में, पर्यावरण और आरंभिक समाज। अब देखो, जो प्राकृतिक है पर्यावरण है, उसके टाइम पे जो आरंभिक समाज था, स्टार्टिंग के जो सोसाइटी थी वो किस प्रकार की थी, उसके बारे में हम इस यूनिट के अंदर में डिस्कस करेंगे। तो इस यूनिट के अंदर में जो हमारा पहला चैप्टर आता है, चैप्टर नंबर 4, जिसके अंदर हम बात करते हैं संसाधनों का उपयोग एवं मानव समाज। अब देखो, धीरे धीरे क्या था, समाज विकसित हो रहा था। पहले मानव ने क्या किया, शिकार करना सीखा, फिर धीरे धीरे कृषि पशुपालन की ओर बढ़ा, पशुपालन क्या कृषि की ओर बढ़ा, ठीक है। उसके बाद अब क्या था कि अब मानव उन संसाधनों का उपयोग कैसे कर रहा था, नए नए संसाधनों को और विकसित कैसे हो रहा था, उसके बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। तो यहाँ से पे पहला क्वेश्चन जो बन के आता है, पहला टॉपिक जो बनकर आता है, पहला टॉपिक बन के आता है कि पूर्व कृषि काल में जब कृषि नहीं हो रहा था, कृषि काल से पहले के समय में मुख्य संसाधनों का उपयोग किस प्रकार का था, ठीक है, किस प्रकार के संसाधनों का उपयोग किया जाता था उसके बारे में पूछा जा रहा है। मतलब एक जैसे कंफ्यूजन होता है ना कि यार ये नहीं था तो इससे पहले क्या था, ठीक है। तो मान लो अब यहाँ पे तो हम बात करने वाले कृषि के बारे में, पर कृषि जब आया नहीं तो उससे पहले किस तरह के संसाधनों का उपयोग किया जाता था। तो नॉर्मली देखो, कृषि था नहीं तो मानव का जीवन किस तरह से व्यतीत होता था, तो जीवन व्यापन के लिए मानव क्या करता था, शिकार करता था, ठीक है। शिकार करने के लिए पत्थरों के, पाषाण के उपकरणों का उपयोग करता था। धीरे धीरे पहले स्टार्टिंग में उपकरण बहुत भारी थे, पर समय के साथ धीरे धीरे परिवर्तन हुआ, उपकरण बहुत धारदार बनाए जाने लगे, ठीक है, उसको बहुत नुकीला बनाया जाने लगा, जिससे शिकार करने में आसानी हुई। पहले स्टार्टिंग में छोटे जानवरों का सिर्फ शिकार किया करते थे, धीरे धीरे उनका समूह बनाकर, लोगों का समूह बनकर बड़ा ग्रुप में जाकर शिकार करने लगे, बड़े जानवरों का शिकार करने लगे, ठीक है। पशुपालन स्टार्टिंग में संग्रहण, पशुपालन, शिकार, ये सारी चीज़ों की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। धीरे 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 समय के साथ में कृषि की ओर आते हैं, ठीक है। तो किस तरह के उपकरण का उपयोग किया जाता था वो आप यहाँ पे बताओगे, संसाधनों का किस प्रकार से उपयोग किया जाता था वो बताओगे, ठीक है। यहाँ पे जो दूसरा क्वेश्चन बनता है इसके अंदर में, दूसरा जो कोई टॉपिक आता है वहाँ पे बात करता है कृषि समाज में मानव द्वारा उपयोग किए जाने वाले संसाधन। अब देखो, कृषि की शुरुआत हो गई, ठीक है, तो उस समय पे मानव द्वारा कौन कौन से संसाधनों का उपयोग किया जाता था। तो देखो, संसाधन की हम, हम बात करते हैं, प्राकृतिक संसाधनों की बात करते हैं, तो क्या है, जमीन जो, जो भी है, पानी है, वो सारा प्राकृतिक संसाधन के तौर पे ही देखा जाता है। पर नॉर्मली वहाँ पे पाषाण काल के बाद, जब यहाँ पे पाषाण काल शुरू हो, खत्म हो जाता है, तो पत्थरों के औजारों के अंदर में विकसित आता है। धीरे धीरे खेत को जोतने के लिए, सिंचाई के लिए अलग अलग जगह पे अलग अलग तरह से औजारों का निर्माण किया गया, ठीक है। जल का जैसे जल, जो जल का स्रोत है, वर्षा पे ना निर्भर रहकर जल कुंडों का निर्माण किया गया, ठीक है। और जल कुंडों का निर्माण वर्षा के जो पानी है, जो बरसात का पानी है, उसको संचय करने के लिए भी जल कुंडों का निर्माण किया गया, ठीक है, जिससे खेती करते समय उन पर निर्भरता कम की जा सके, वर्षा पर निर्भरता कम की जा सके, उसके लिए इन चीज़ों का निर्माण किया गया, ठीक है। तो किस तरह से यहाँ पे परिवर्तन आया उसको आपको बताना है, ठीक है। समझ में आता है। इस चैप्टर के अंदर में यही दो टॉपिक रहने वाले हैं। चैप्टर नंबर फिफ्थ की अगर मैं बात करूँ, अगला जो चैप्टर है हमारा, यहाँ पे हम बात करते हैं अखेट और संग्रहणकर्ता समाज। अखेट क्या होता है? जो इधर उधर घूमता है, जो शिकार करता है, अखेट करना कहलाता है। संग्रहणकर्ता जो इकट्ठा करता है उसको हम संग्रहणकर्ता कहते हैं। अखेट और संग्रहणकर्ता समाज, ये वो समाज था जो स्टार्टिंग के टाइम पीरियड में दिखा, जहां पे वो शिकार करने के लिए, छोटे छोटे जानवरों का शिकार करने के लिए अखेट करते थे, पूरे जंगल में घूमते थे और संग्रहण करते थे। संग्रहण क्या करते थे? कंदमूल के फल इकट्ठे करके लाए, कोई बड़े जानवर ने छोटे जानवर को मार रखा है तो उसको उठा के लाए, ठीक है। तो ये चीज़ें वो करते थे और जो भी बचा खुचा है ना उसको खत्म करते थे। जो भी जंगल में मान लो गिरा पेड़ा है, वो कोई पेड़ पौधे से कुछ फल वल गिरे हुए तो उसको खत्म करते थे। तो ये स्टार्टिंग का समाज देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे इस चैप्टर में से कुछ खास टॉपिक्स तो नहीं बनते हैं, पर यहाँ पे कुछ टॉपिक हैं जिनके ऊपर हम बात कर सकते हैं, जिनके बारे में हम पढ़ सकते हैं। वो टॉपिक किस प्रकार के रहने वाले हैं? तो आ, आ, जो अखेट और संग्रहण समाज था उस समय की संस्कृतियां किस प्रकार की थी, ठीक है, संस्कृति उनकी कल्चर किस प्रकार का था इसके बारे में रह जाता है। यहाँ पे उपकरण किस प्रकार के यूज किए जाते थे उसके बारे में आप यहाँ पे बात कर सकते हो। प्रौद्योगिकी विशेषता किस प्रकार का था, स्टार्टिंग में किस तरह से वो विकसित हो रहे थे उसके बारे में हम बात कर सकते हैं, ठीक है। और उनकी जीवन शैली किस प्रकार की थी, ठीक है, यहाँ पे हम इनके बारे में डिस्कस कर सकते हैं। और ये कई बार क्या होता है, जो छोटे छोटे टॉपिक होते हैं ना, ये आपके टिप्पणी बेसिस क्वेश्चन में पुटअप किए जाते हैं, तो उसको थोड़ा सा अगर पढ़ लोगे ना, रफली भी आइडिया होगा तो अच्छे से आप बना कर लिख सकते हो और अच्छे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। चैप्टर नंबर सिक्स की ओर बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर सिक्स बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, जिसमें हम बात करते हैं भ्रमणकारी पशुचारण समाज के बारे में। भ्रमणकारी हो, खाना बदोश हो, घूमतू हो, तो सारे टॉपिक्स एक ही होते हैं। कई बार मान लो पूछ लिया जाए घूमतू पशुचारण समाज बताओ, या घूमतू समाज क्या है वो बताओ, या भ्रमणकारी समाज क्या है वो बताओ। अब आप सोचोगे यार मैंने तो बचपन से पशु खाना बदोश पढ़ा है, खाना बदोश पढ़ा है, और खाना बदोश मैंने पढ़ा था, यहाँ पे भ्रमणकारी पूछ रहे हैं, तो दोनों का मतलब एक ही होता है, थोड़ा सा आप माइंड में रखना, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात करते हैं पशु भ्रमणकारी और पशुपालक समाज के बारे में। पशुचारक, पशुचारक मतलब क्या होता है? चारा की खोज में जो इधर से उधर जाते हैं वो। मान लो मेरे पास दस बकरी है या दस गाय है, ठीक है, दस बकरी या दस गाय है मान लो, ठीक है। जिसके बाद क्या होता है कि मैं एक जगह पे रहकर वहाँ पे अपना गाय का मतलब पाल रहा हूँ, ठीक है, एक जगह पे जंगल में जाता हूँ, वहाँ पे एक खेत में जाकर अपने गाय को चराता हूँ, ठीक है। अनाज का जो मतलब उसका जो मेन चारण का जो चारा है गायों का मेरे या बकरियों का, वो क्या है, एक खेत है, पर्टिकुलर एक खेत है।
तो उस खेत में कब तक रहेगा अनाज? मान लो दस दिन, बीस दिन, पच्चीस दिन, ज़्यादा ज़्यादा हुआ तो छः महीने उस खेत से मेरी बकरियों का पेट भरेगा। उसके बाद क्या हुआ कि वो खेत में से जितने भी घास थी वो ख़त्म हो गई। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, तो मुझे एक जगह से दूसरी जगह जाना पड़ेगा, दूसरे खेत पे जाना पड़ेगा। उस खेत का भी खत्म हो गया तो तीसरे खेत में जाना पड़ेगा, तीसरे खेत का भी खत्म हो गया तो अलग जगह जाना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरीके से जो चीज़ें होती है ना, जो मैंने एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित हुआ, तो यहाँ पे सिर्फ बकरी को लेकर नहीं विस्थापित होते थे, जो लोग खाना बदोश हुआ करते थे वो अपना पूरा सज्जो सामान लेकर विस्थापित हो जाते थे, ठीक है। जो भी उनके पास सामान वामान होते थे खाना वाना बनाने का, वो लेकर विस्थापित हो गए, टेंट वेंट लगा के रह रहे, फिर वहाँ पे से ख़त्म, फिर उधर चले गए। तो इस तरीके से उनको खाना बदोश के तौर पे देखा जाता था। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये बनकर जाता है कि पशुचारण का भ्रमण, पशुचारण में भ्रमणकारी जो समाज था वो किस प्रकार का था, ठीक है, उसको लेकर आ जाता है। पशुचारण समाज क्या है, उसको यहाँ पे क्वेश्चन बनता है, ये टॉपिक बनता है। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक इस वाले चैप्टर के अंदर में यही रहेगा। दोस्तों यहाँ पे वीडियो वाला खत्म होता है इस यूनिट का, यूनिट सेकंड का। बट आप सभी स्टूडेंट के लिए एक सजेशन रहेगा कि अगर आप MA History के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं और अच्छे नंबर लाना चाहते हैं, कोई भी सब्जेक्ट है mhi 01 से लेकर mhi 010 तक का, तो सभी के लास्ट फाइव ईयर की क्वेश्चन पेपर की एक वीडियो मैंने डाल रखी है, उस वीडियो को जरूर देखें। उस वीडियो से आपका बेनिफिट ये होने वाला है कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी एग्जाम के अंदर में अच्छे नंबर लाने के लिए, क्योंकि एक वीडियो के अंदर में ऑलमोस्ट आपका नाइन्टी परसेंट सिलेबस कवर हो जाएगा, ठीक है। दूसरा चीज़ ये, और भी बहुत सारी वीडियोस डली हुई हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की, और भी बतेरी वीडियोस डाली हुई हैं MA History के रिगार्डिंग में, तो आप उनको जाकर जरूर देखें। प्लेलिस्ट में आपको सारी वीडियोस मिलेंगी, ठीक है। तो thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best. और जो भी आपका रिस्पॉन्स रहेगा इस वीडियो के ऊपर में, उसके बाद ही मैं यूनिट थर्ड की वीडियो स्टार्ट करने वाला हूँ। तो bye bye, take care, all the best.